लो फ्रेंड्स अच्छा बंदन का हाइपी सुपकामना है और मैं शेप शुरंदर आप लोग कभी चेक नहीं से पिलाया हूं नारियल का लटू जो कि बहुत कम समय में बना लेंगे और इजी भी बनाना तो इसको बनाने के लिए मैंने हापकप चीनी का इस्तेमाल कर रहा हू जो कि बहुत जल्दी बॉयल हो जाएगा इसलिए अब मेरा चीनी कलना शुरू हो गया इसको कर्मलाइज एक फ्लेवर बहुत बढ़िया लाएगा कर्मलाइज से बहुत बढ़िया लगता है आप अगर चाहे तो चासनी में बना सकते हैं इजी से और मैंने इसमें एक कप घ हस्ता भी लड़ू बनेगा और घी के साथ इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा इसलिए मैं एक कर रहा हूं आप चाहे तो भी एड़ कर सकते हैं तो आप अगर चाहे तो नई भी कर सकते हैं या ऑप्सिनल है तो देखिए मेरा करमलाइज शुरू हो गया है पूरा बन यहां देखिया हूं जो कि दरदरा है ज्यादा पेस्ट भी नहीं है तो लड़ू बहुत बढ़िया से बनेगा और इसको तकरिवान पास से मिनट तक इसको पका लेना है ताकि सॉप्ट हो जाए और बहुत बढ़िया लगे खाने में इसको जलने नहीं देना है बिच- एक खुस्पूल आएगा घी का आप अगर चाहे तो इसमें लैची पाडर भी आड़ कर सकते हैं मैं भी करूँगा और आगर आपके पास घर में मलाई है तो भी आड़ कर सकते हैं मेरे पास क्रीम है मैंने उसी को इसमें यूज करूँगा तकरीवां 50-60 गराम तक जो कि हम लो कर दो कर साथ हैं झाया तकरीवाज कर दो इसमें लैज झाहे तो पास कर दो है अब इसमें थोड़ा एलेचे पाउडर एड़ कर रहे हैं जो कि फिलेवर अच्छा लाता है इसलिए आपके पास है तो डालिया नहीं है तो आप इसको भी स्किप कर दिजिए कोई जरूरी नहीं है अब इसको खाली कर देंगे ठंडा होने के लिए करेब 25-7 मिनट तक अब लड़ू कि इतना जल्दी बना रहा है लड़ू गोल भी हो रहा है देखिए कि इसको बानने के बाद अगर नारियल पॉडर इसको उपर लगाएंगे तो और भी अच्छा लगेगा यह जैसे कि मैं लगा रहा हूं नारियल पॉडर अगर आपके पास है तो लगा यह नहीं तो फिर आप उसी में से थोड़ा पचा कर रखिए तो रहेगा तो आप लग लोग जरूर इसको एक बार ट्राय करिए और ट्राय करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि यह लटू इजी है नहीं बनाने में थैंक्यू सो मुच